नमस्कार आज हम सॉल्व करेंगे साजेदारी यूपी बोर्ड के विद्यार्थियों के लिए महत्पोर्ट चैप्टर का सेलेक्शन हुआ है और साजेदारी में हम पढ़ेंगे एड़िशन ओफ न्यू पार्टनर अर्थात नए साजेदार का परवेश इसमें हम जो प्रोब्लम लेके चल रहे हैं उसको आपको स्क्रीन पर दिखा रहे हैं और यह बुक का प्रिंट कैसा है यह भी आपको दिखा रहे हैं यह बुक का प्रिंट ऐसा है भाई खाता लेखा तथा लेखा सास्त्र बुक कीपिंग एंड एकाउंटिंग यह यूपी वोड की बुक है और इस बुक को कच्छा यहां पर लिखा हुआ है कच्छा 12 यानि 12 प्रस्प्रसम प्रस्न पत्र जुत्ती प्रस्म दोनों इसमें मवजूद है और इस वक्त हमारे सामले जो प्रोब पूंजी खाते दूसरी तरफ रोकर बैंक देंदार रहतिया मस्वेनरी भावन पेटेंट उसके बाद नीचे इस तिधी पर सा को उन्होंने साजेदारी में निम्न सर्थों पर समलित किया सा पहली सर्थ है सा फर्म के लाव में एक बटे आठ भाग लेगा और वह 30,000 रुपए तथा मसीन कम उल्यांकम 67,000 रुपए पर किया गया असोध रिनों के लिए 700 रुपए प्रावधान कीजिए पेटेंट अपलिखित किया जाए उप्रोक्त विवरान से आवस्यक खाते खोलिए फर्म का प्रार्मी चिठ्था बनाईए यह कोश्चन नमबर 8 है अब इस सवाल के अंदर जब हम इसकी सुरुवात करेंगे तो उन्होंने कहा आवस्यक खाते खोलिए आवस्यक खाते खोलने का मतलब है इसमें हम तीन प्रकार के खाते बनाएंगे नमबर एक सबसे पहले enjoyation account पुनर मुल्य अंकन खाता दूसरा बनाएंगे partners capital account यानि की साज्यदारो का पुँजी खाता उसके बाद frozen bank खाता kennen bank account उसके बाद फिर बनाएंगे balance sheet तीन तो खाते बनाएंगे और एक बनाएंगे balance sheet अब धिहान से बनाना सुरू करते हैं इसको सबसे पहले हम आपको Revaluation Account तयार किया जाएगा Writing पर पूरा ध्यान दीजिए बढ़िया तरीके से Solve करने की कोसिस कीजिए समझिए इसको Revaluation Account में किसी भी प्रकार की Assets में या Liabilities में अगर कोई भी कमी होती है तो उसका और बढ़ोतरी होती है तो भी उसका जिक्र किया जाता है अगर Farm के नजरिये से अगर उस संपत्ति या Liability में फायदा होता है नुकसान नहीं होता है तो उसको हम Credit Side में डाल देंगे अगर हमें नुकसान होगा तो Debit Side में डालेंगे Particulars और Rupees इस हिसाब से इसके Column को Maintain किया जाएगा अब हम इसके Points पर ध्यान देते हैं जिन Assets में कमी या बढ़ोत्तरी होगी हम सिर्फ उनहीं पर ध्यान देंगे यहाँ पर सभी बहुत सारी दे रखी हैं तो जिसमें सिर्फ उतार चड़ाव होगा या कमी बढ़ोत्तरी होगी उस पर ध्यान देना है बाकिची जो को इग्नोर कर देना है जैसे यहाँ पर बताया गया ये दोनों तो सा का हिसाब किताब हो गया सा एक बटे आट भाग के लिए लाएगा तीस हजार पूंजी लाएगा इसका Revaluation से कोई लेना देना नहीं सा 14,000 पर में ख्यादी के लाएगा इसका भी कोई यूज नहीं यहाँ से यूज है भावन का मोल्य 76,500 रूपय अब बताया जारा कि हो गया अब भावन का मोल्य आप देखेंगे यहाँ पर भावन 80,000 का है जबकि यहाँ पर 76,500 रूपया हो चुका अगर यह परसेंटेज में कहते 20% कम हो गया 10% जादा हो गया तो हम भावन का उतना परसेंट काटके कम हुआ है तो डेविट में जादा हुआ है तो क्रेडिट में डालते लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा इसका मोल्यांकन हुआ 76,500 अर्थात पहले भावन 80,000 का था लेकिन अब 76,500 का हो गया इसका मतलब 35 रुपए भावन कमूल अब कम हो चुका है यहाँ पर लिखेंगे टू बिल्डिंग टू बिल्डिंग और यहाँ पर 35 रुपए कम हो गया 35 रुपए लिख दीजिए दूसरा पॉइंट कहता है मसीनरी कमूल 66,000 रुपए पर किया गया मसीन पहले कितने की है दियान से देखेंगे 60,000 की है अब 67,000 की हो गई इसका मतलब है मसीन का दाम 7,000 रुपए बढ़ चुका है बढ़ने के बाद इसको क्रेइट साइड में डालेंगे क्योंकि संपत्तियों के बढ़ने से हमें फायदा होगा संपत्तियां बढ़ेंगी तो क्रेइडिट में और घटेंगी तो डेविट में लाइबिल्टी मो उल्टा होता liability घटेगा तब credit में होगा liability बढ़ेगा तो debit में होगा क्योंकि liability उसको बोलते हैं जो पैसा हमें किसी को देना है अगर जिस व्यक्तिव को हमें देना है अगर उसे पैसा कम देना होगा तो हमारा फायदा होगा अगर उसे जादा देना होगा हमारा नुक्सान होगा अगला पॉइंट है असो धिरन के लिए 700 रुपए का प्राउधान किया जाए ये प्रोविजन फोर बैट डेप्ट्स है इसको बैट डेप्स भी लिख सकते हैं इसका मतलब है ये हमारा डूबा हुआ पैसा है 700 रुपए इसको बोलते हैं ये जो हमारे ग्राहक होते हैं डेप्टर संड्री डेटर ये ग्राहक हमारे पैसे 700 रुपए मार लेंगे या लेंगे भाग जाएंगे या हमें उम्मीद है 700 रुपए हमारा डूबता हुआ नजर आ रहा है इसके बाद कहा पेटेंट आप लिखित किया जाए तो पेटेंट खतम कर पेटेंट की वैलू यहां पर हो गई यहाँ बूला है आप लिखित कर दो यानि सारा का सारा समाप्त कर दो पेटेंट 400 का है अशारा समाप्त करने पर पूरा 142.000 खतम हो जाएगा अब हम इसका मिलान करेंगे और चेक Saskе करेंगे सारी चीजे हो चुकी है अब देखेंगे निपे क्रेड्र में क्या डिफरेंस आ रहा है द्यान देंगे Decred side और debit side में ज़्यादा कौन सा है ज़्यादा है debit side अर्थाद यह है 8400 रुपए और यह है 7000 इसका मतलब है इस तरफ कमी है तो हम इधर कमी आती है तो हमें loss transfer करना पड़ता है तो यह loss आता है इधर debit side ज़्यादा है तो loss, credit side ज़्यादा है तो profit profit profit, profit होगा तो इधर बाटेंगे, loss होगा तो इधर बाटेंगे, दोनों में ज़्यादा होता है अगर debit ज़्यादा है तो debit को लिखway नीच दोनों तरफ इधर बी लिख़ए और इधर बी लिख़िए और debit में से credit को करेट आई और यहाँ लिखिए, है एज कैपिल एकाउंट एंड बीच कैपिल एकाउंट ए और बी के पूंजी खाते में इसको ट्रांसफर करेंगे 8400 में से 7000 घटा देंगे तो 1400 रुपए राप्त होगा इसको पुराने अनपात में हमेशा बांटा जाता है पुराने अनपात तीन बटे साथ साथ दूनी 14 दो सो आ गया दो सो के चार से उड़ा करेंगे तो 800 ऐसे 24 चार साथ दूनी जो और दो आया 200 के 300 सो मल्टिप्लाई 600 हो गया जिसका मज़ब 800 और 600 ये दोनों रुपए A और B को लोस के रूप में यहाँ पर बाढ़ दिये जाएंगे और यहाँ पर जरूर लाइन खेंजिदेंगे ऐसे बट गया इसके बाद बनाएंगे हम पार्टनर्स कैपिटल एकाउंट बहुत अच्छी तरह आपको समझ माएगा बने रहिए और अंत तक वीडियो देखिए और ध्यान से देखिए नजर हटी तो दुरगहटना घटी ये वाला हाल है पार्टनर्सिप में इसकी एक एक जहलक आपके लिए महत पूर्ड है और इन बिल्कुर सीधी कीजिए और अच्छी तरह से राइटिंग बनाने की कोसिज कीजिए आपको बहतरी राइटिंग बनाकर दिख्याने के हम कोसिज कर रहे हैं आप भी बनाने की कोसिज इससे बढ़िया कीजिए यहां भी नाम करन होगा ऐसे ही पार्टिकुलर्स ए, बी, सी इधर भी पार्टुकुलर्स A B C सबसे पहले बाई बैलंस BD लिखते हैं यानि पुराना बैलंस हम ब्रोट डाउन करते हैं ब्रोट डाउन करेंगे पुरानी पूंजी बैलंस इट में जाईए और यहां पर पूंजी खाते लिखा होता है A B यानि A और बा का 120,000, 80,000 पूंजी हां लिखिए 120,000 A का 80,000 B का इसके बाद बाई बैंक अकाउंट बैंक अकाउंट में हम जो न्यू पार्टनर आया हुआ है उसके बारे में लिखेंगे लिखता बैंक अकाउंट वो कितना रूपया ले खरके आया क्योंकि वो नया है तो उसका हमें देखना पड़ेगा वो कितना रूपया लाया वो लाया 30,000 रूपय पूंजी के तो बाई बैंक के नाम से C के खाते में 30,000 रूपय लिख दीजिए यहां लिखने के बाद अब लिखिए बाई जो निव पार्टनर आया है उसने ख्याती का पैसा लाया है यहां पे 14,000 रूपय अपने हिस्से के ख्याती के लाएगा ख्याती के जब नगत पैसा आता है तो पुराने पार्टनर A और B अपने पुराने अनुपाद में बांट लेंगे बांट के तो ऐसे सेक्रिफाइसिंग रेसों में त्याग अनुपाद में त्याग अनुपाद तब ही आता है जब पुराने अनुपाद में से नया अनुपाद घटाया जाए तो जब नया अनुपाद दिया नहीं है तो त्याग अनुपाद 4 तीन यही रहेगा यह नहीं बदलेगा यही त्याग अनुपाद माना जाएगा तो 14,000 को 4 बटे 7, 3 बटे 7 4 तीन का टोटल 7 हुआ तो 4 बटे 7, 3 बटे 7 पढ़ेंगे तो 14,000 जो ख्याती आई है उसको इस तरह से बाट देंगे 14,000 इंटू 4 बटे 7, 14,000 इंटू 3 बटे 7 दिखा आपने यह तो आगया काटके 8,000 यह आगया 6,000 इसी तरह से हम इसको बाटने के बाद यहां लिख देंगे 14,000 को बाई प्रीमियम यह जब नगद लाता है तो इसको प्रीमियम बोलते हैं 8,000 रुपए इसको देंगे और 6,000 रुपए इसको देंगे यह लाने वाला हो गया C इसके बाद चेक करेंगे हमें बैलन सेट में Profit and Loss यहां पर दो रकम और मिलती है सामाने संचिती इसका दूसरा नाम संचय या संचिती भी लिख्या होता है और यहां पर कभी कभी लाभानी खाता लिख्या होता है इनको क्रोस बाड़ते हैं अर्था 7,000 या Profit and Loss में कुछ है तो उसको कुछ भी होगा तो उसको हम Crédit Side में बाड़ेंगे इस Reserv को सामान शंचिती को हम Crédit Side में यहां बाड़ेंगे बाइ Reserv के नाम से यह साथ हजार है तो इसको भी पुराने अनुपाद में पुराने पार्टनरों में बाड़ेंगे 4 बटे 7 और 3 बटे 7 तो धिहान देने वाली बात है यहाँ पर क्रेडिट हुआ है यह तो यह ऐसे डेविट साइड में यहाँ आएगा टू रिवेलियेशन एकाउंट का नाम डाल देंगे रिवेलियेशन एकाउंट और यहाँ पर डाल दीजिए 800 रूपए और यहाँ पर 600 रूपए सब कुछ हमारा हो चुपा है अब इनका टोटल कर देजिए टोटल करने के बाद देखेंगे एक लाग बीस हजार आठ हजार चार हजार इनका टोटल एक लाग बात्तिस हजार रूपए होता है इसका टोटल 89,000 प्राप्त हुआ इसका 30,000 प्राप्त हुआ इसके बाद यही ब 80,000, 30,000, अब इसका Mr. A का total balance 1,32,000 है लेकिन 800 रुपए में revolution का घाटा हो गया 800 रुपए का जब हम यहां balance करेंगे 2 balance CD अर्थाथ हमारे पास जो balance है वो कितना बच रहा है तो 1,32,000 में से 800 निकालेंगे तो 1,32,200 रुपए हमारे पास बचेंगे 89,000 में से 600 घाटाएंगे तो 88,004 रुपए मचेगा 30,000 में से यहां कुछ घाटाने को नहीं है तो यह पूरा 30,000 ही रहेगा तो आपने देखा partners capital account कितना बढ़िया बनाया गया अब बनाएंगे हम cash and bank account Confusion हो जाता है cash है कितना bank कितना है तो इसलिए हम cash और bank को mix करके बना देंगे इससे cash पैसा हमारे jam में है या हमारे bank में आजकल digital India हो गया है तो cash और bank दोनों बराबर हो गया है जेम में पैसा हो या PTM में पैसा हो bank वाला पैसा भी हम hand to hand यूज कर ले रहे हैं इसका मतलब bank और cash दोनों एक हो चुका है तो two balance brought down करिए और इस balance को दोनों को जोड़ के लिए अपनी सहलियत के लिए confusion से दूर हो जाएंगे broker और bank दोनों जोड़ दो दोनों जोड़ करके 28,500, 1500 दोनों जोड़ के 30,000 होता है यहा 30,000 लिख दो हमने दोनों जोड़ा है इस बात को यहाँ पर दिखा भी दो नहीं तो confusion होगी कि यह कहां साया यह है 15,500, 500, total 30,000 अब हमारे पास पैसा आएगा कहां से जब Mr. C फर्मे आ रहे थे तो उनको भरती किया गया तो वो हमारे हाँ प्रवेश किये 30,000 रुपए पूंजी दिया उन्होंने और 14,000 रुपए का ख्याती दिया तो अब हम यहाँ पर 2, C's Capital Account C का पूंजी खाता 30,000 रुपए उन्होंने दिया और उन्होंने गुड़बिल का पैसा दिया प्रीमियम का गुड़बिल को जब नगत दिया जाता है तो उसका नाम प्रीमियम होता है प्रीमियम टू प्रीमियम एकाउंट यह 14,000 रुपए नहोंने दिया कुल मिला करके 74,000 रुपए हमारे पास अब फर में हो चुका है और यहाँ पर भी अब जब टोटल करेंगे इसका टोटल ही यहां लिखा जाएगा बाई बैलंस C.D. के नाम से बाई बैलंस C.D. यही हमारे पास बैलंस है जो हम कैरी करेंगे कैरी यानि आगे ले जाएंगे 74,000 रुपए है देख लिए आपने यह कैस का बैलंस है cash कहां से आया ये पुराना balance हमने दिखा है कहां से लिया ये C का capital account है जब C आया तो पूजी के लाया C premium के लाया अगर C premium के पैसे नगज नहीं लाता तो हम यहां premium नहीं लिखते इसका total 74,500 EC को by balance CD कर देंगे अब balance sheet बनाएंगे balance sheet में जो चीज़ बदल गई है उनको बदल देंगे अजो चीज़ नहीं बदली है उनको ऐसे ही लिख देंगे अब देखेंगे balance sheet बनाने चल रहे है लिखिए सबसे पहले यहां पर balance sheet line sheet ही बिल्कुल accurate तेरी मेरी बिल्कुल नहीं होने चाहिए राइटिंग बिल्कुल बढ़िया स्वक्ष इधर आता है liabilities इसमें debit credit नहीं होता है टू बाई नहीं लगाते हैं इसका देहां रखेंगे liabilities assets देख दिया सबसे पहले book में ही देखेंगे book में से ही सब चीज उतारेंगे ऐसे कैसे ही इधर से देखेंगे आप सब चीज ऐसे उतारेंगे लेकिन जो बदल चुका है उसे बदल दीजिए जो नहीं बदला है उसको ऐसे लिखिए लेंदार है लेंदार हमने कोई छेड़ खानी तुकी नहीं है तो लेंदार यानि क्रेडिटर्स इनको ऐसे ही लिखिए जैसे हैं 27-200 के हैं 27-200 जोंकत्य उतार दीजिए उसके बाद सामाने संचती हम बाट चुके हैं सामाने संचती कोई यूज नहीं करेंगे पूजी A और B की दे रखी है पहले अब हमने पूजी खाता यहां बनाया हुआ है पूजी खाता आपने देखा अब यह बैलेंस सीडी जो पूजी है 1,32,228,430 जो बैलेंस सीडी का पैसा है यही बैलेंस सीडी में डालते हैं तो यहां पर लिखिए कैप्टल A का, B का, C का तीन पार्टनर, तीनों की कैप्टल अलग-अलग हो चुकी है A की एक लाग का तीसजार, दोस्तो B की अठासी चार सो जो मैंने दिखाया भी A C की तीसजार रूपए इन सब की पूजी टोटल करके यहां लिख देंगे इनका टोटल कर ही लेते हैं आपको दिखाते भी रहते हैं हालांकि आपको कैलकुलेटर लाउड नहीं है फिर भी हम यहां पर आपको कैलकुलेटर से जल्दी काम हो जाए, बता दे रहे हैं एक लाग के तीजार दोस्तो यहां आप देखते रहिए और यहां इस्क्रीन पर भी देखते रहिए प्लस अठासी चार सो प्लस तीस अजार बराबर दोलाख उन्चास अजार छे सो दोलाख उन्चास अजार छे सो अब पहुंचते हैं आइसेट साइब में देखेंगे तो यहां पर है रोकर और बैंक दोनों हमने रोकर और बैंक का एकाउंट बनाया हुआ है पहले रोकर बैंक का आप देखेंगे तो इनका रोकर बैंक डालने के बजाए हम अपना रोकर बैंक यह 74,000 डालेंगे धिहार रखेंगे गल्ती बिल्कोल नहीं होने चाहिए अपना रोकर बैंक डालेंगे यहां लिख देंगे cash and bank 74,000 रूपए ठीक है इसके बाद देंदार देंदार debtors को बोलते हैं यह debtors हैं हमारे debtors 30,000 की थे 30,000 में से 700 रूपए हमारे डूप चुके हैं जो कि हमने starting revaluation के time दिखाया था यह रही bad debts 30,000 में से 700 रूपए हटा देंगे तो हमारे पास 39,000 300 रूपए बचेंगे उसके बाद balance sheet में चेक करते हैं अगला item रहतिया stock यहां stock के बारे में कोई information नहीं है न तो कम हुआ है नहीं जादा stock जितने का है उतना ही लिख दीजिए stock 30,000 का है तो 30,000 लिखिए machinery machinery है 60,000 लेकिन यहां बोला गया 60,000 नहीं अब 67,000 लिखिए 7,000 जोड के लिखिए तो हम machinery को लिखेंगे 60,000 में 7,000 जोड करके हम लिखेंगे 67,000 रूपए 67,000 रूपए उसके बाद building building है 80,000 लेकिन नीचे बोला गया कि 76,500 हो गया 35,000 कम हो गये यहां पर building लिखिए building 80,000 में से 35,000 माइनिस कर दो कभी-कभी यह रकम confused करती है तो revaluation account में देख लो कि हमें क्या घटाना क्या बढ़ाना है machine बढ़े हुए की तरफ है यानि create में है तुझे जोड़ेंगे जोड़ दिया है हमने building ये रहा 35,000 building में 35,000 पर घटेंगे घटा दिया तब ही तुछी 75,000 आएगा इसके बाद यहां पर balance sheet में patent लिखिया है नीचे बोला गया patent अप लिखित कर दो यानि खतम कर दो तो patent जब खतम हो जाएगा तो यहां क्यों लिखेंगे बिल्कुल नहीं लिखेंगे खतम हो गया program तो खतम हो गया अब हम balance sheet का total करते हैं और check करते हैं हमारा कितना balance हुआ इसका total करेंगे इन दोनों का total करने पर हमें प्राप्त होता है 276,800 रूपए यही रकम इधर भी आनी चाहिए 276,800 रूपए यह का बहुत जादा है तो इसको इमार कैलकुलेटर से चेक कर लेते हैं यहां देखते रहिए 74,000 आप सहिए 74,000 प्लस 29,300 प्लस 30,000 प्लस 67,000 प्लस 76,500 प्लस बरावर 26,800 रॉइट 27,800 हो चुका है अब हमने देखा कि बाइलन सेट भी बन गई देखिए रिवैलुएशन एकाउन बिल्कुल बहातरी इन साफ सुथरी डाइटिंग में Partner's Capital अकाउन साफ सुथरी डायटिंग में Cash Book Bank अकाउन साफ सुथरी डायटिंग में और Balancer भी बिल्कुल किलियर अप्लस साफ सुथरी डायटिंग में आपकी आंखों के सामने है आप इसको दो बार देखेंगे तो आपको इस सवाल बिल्कुल परफेक्टली समझ मा जाएगा वीडियो यहीं समाथ होगी और मिलते हैं अगली वीडियो में और एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहन जैभारत हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सेयर सबस्क्राइब जरूर करिए